Welcome to only IAS. स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 25 March 2021। तो आइए देख लेते हैं ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। हमारा first article Ken Betwa link project के बारे में है। अभी हाल ही में मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर्स ने एक मेमोरेंडम ऑफ एग्रीमेंट पर साइन किया जो कि केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट से संबंधित था। मैं आपको बता दूं कि national perspective plan for interlinking of rivers, ये जो प्रोजेक्ट है इसके भीतर ये पहला प्रोजेक्ट है जिसमें दो नदियों को जोड़ा जा रहा है, केन और बेतवा नदी। सबसे पहले तो आप इसकी लोकेशन मैप में देखिए, ये है यमुना रिवर। ये दोनों ही नदियां यमुना की ट्रिब्यूटरीज हैं। ये नदी है केन और ये है बेतवा। केन नदी जो है वो लार्जली मध्य प्रदेश में आपको मिलेगी, जबकि बेतवा का एक बड़ा हिस्सा आपको उत्तर प्रदेश में दिखेगा। यहां पर जो केन नदी में सरप्लस पानी है उसे एक कनाल के माध्यम से बेतवा नदी तक ले जाने का प्लान है। जब केन नदी से बेतवा नदी में इस कनाल के माध्यम से पानी चला जाएगा तो ये जो पूरा रीजन है, इस पूरे रीजन में जो पानी की स्कैर्सिटी की प्रॉब्लम है उसे हैंडल करने में मदद मिलेगी। जो टारगेट है वो है बुंदेलखंड रीजन। ये जो रीजन आप देख रहे हैं शेडोड उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में फैला हुआ, ये है बुंदेलखंड रीजन। ये काफ़ी ज़्यादा वाटर स्कैर्सिटी फेस करता है। इसमें कई सारे जिले आते हैं जिसमें से कुछ उत्तर प्रदेश के हैं और कुछ मध्य प्रदेश के हैं। जब इन दोनों रिवर्स को लिंक किया जाएगा तो इन दोनों ही राज्यों में, इन जिलों में जो पानी की समस्या है काफ़ी हद तक उसका समाधान निकल जाएगा। ये जो प्रोजेक्ट है यहाँ पर केन रिवर में जो भी सरप्लस वाटर है, जो कि लार्जली आपको एमपी में दिखती है, उसे यूपी में फ्लो होने वाली बेतवा नदी में एक कनाल के माध्यम से भेज दिया जाएगा, जिससे बुंदेलखंड रीजन में इरिगेशन के पर्पज से उसका इस्तेमाल किया जा सकेगा। इस प्रोजेक्ट में 77 मीटर लंबे और 2 किलोमीटर चौड़े डैम को बनाने का भी प्रावधान है, जिसका नाम धौधान डैम है। इसके जरिए इसी के ओरिजिन के तौर पर 230 किलोमीटर लंबी एक कनाल खींची जाएगी। ये डैम देखिए, ये जो रिवर है केन, केन रिवर पर ये जो पॉइंटेड लोकेशन है, यहाँ पर लिखा भी हुआ है धौधान डैम, यहीं पर ये डैम बनाया जाएगा। अब यहाँ पर कंसर्न एनवायरमेंटलिस्ट रेज करते हैं because Panna tiger reserve ये काफ़ी नज़दीक है इस डैम के। अब रिजर्वायर बनाना इसलिए ज़रूरी है because अगर आप डैम बनाकर पानी को स्टोर नहीं करेंगे तो कनाल में पानी को फ्लो करने होने के लिए प्रेशर नहीं मिलेगा, इसलिए डैम को बनाना ज़रूरी है ताकि कनाल से जो पानी यहाँ पर बेतवा रिवर में भेजा जाएगा उसको एक इनफ फोर्स मिल सके उस जगह तक ट्रेवल करने के लिए। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए जो प्रोजेक्ट है वो मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में फैला हुआ रहेगा कई सारे जिलों में, जैसे टीकमगढ़, पन्ना और छतरपुर डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश के, उत्तर प्रदेश के झांसी, बांदा, ललितपुर और महोबा डिस्ट्रिक्ट्स कवर होंगे। दो फेजेस में प्रोजेक्ट चलेगा। पहले फेज में धौधान डैम कॉम्प्लेक्स बनाया जाएगा, अगर मैं इसे सही प्रोनाउंशिएट कर रहा हूं तो। केन बेतवा लिंक कनाल तैयार की जाएगी और एक पावर हाउस बनाया जाएगा। ये तीन पार्ट्स इसमें होंगे। जो सेकंड फेज होगा इसमें lower Orr dam, Bina complex project और कोठा बराज, ये सब कंस्ट्रक्ट किए जाएंगे। बेनिफिट्स की बात करें तो जो वाटर स्टार्व्ड बुंदेलखंड रीजन है उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में फैला हुआ, उसको इससे काफ़ी ज़्यादा फायदा मिल जाएगा। बात करते हैं नेशनल रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट के बारे में। इसे देखिए नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान के नाम से भी पुकारा जाता है, जहां पर रिवर्स को लिंक करने का प्लान बनाया गया है। इसमें प्लान ये है कि ऐसी नदियां जहां पर पानी सरप्लस में है उसे ऐसी लोकेशंस में पहुंचा दिया जाए जो वाटर डेफिसिट बेसिन है, जहां पर पानी की कमी है, जहां पर ड्रॉट और पानी की स्कैर्सिटी रहती है। इस प्लान को 1980 में सबसे पहले तैयार किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ इरिगेशन के द्वारा, जो आज मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति है। इसे मैनेज करने की जिम्मेदारी नेशनल वाटर डेवलपमेंट एजेंसी को दी गई थी, जो वर्तमान में मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के तहत कार्य करती है। कंपोनेंट की बात करें तो इसमें 30 रिवर लिंक्स तैयार करने हैं 37 नदियों के बीच में, 37 रिवर्स के बीच में 30 लिंक्स तैयार करके नदियों को जोड़ा जाएगा पूरे भारत में। इसमें दो डिवीजन किए गए हैं, एक तो हिमालयन रिवर्स को लिंक किया जाएगा, इसमें 14 लिंक्स बनाए जाने हैं नदियों के बीच में, और दूसरा है पेनिनसुलर रिवर को लिंक करने का प्रोजेक्ट, जिसमें 16 लिंक्स क्रिएट किए जाने हैं। ये मैप दिखाता है, जो ब्लू कलर है वो हिमालयन रिवर्स के लिए है और जो रेड कलर है वो पेनिनसुलर रिवर्स के लिए है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पैरोस्मिया के बारे में है। देखिए, कोविड नाइन्टीन के सिम्टम्स में दो बहुत ही आम चीजें हैं, एक है एनोस्मिया और दूसरा है एगोजिया। एनोस्मिया में स्मेल लॉस हो जाता है, आप कुछ सूंघ नहीं पाते, और एगोजिया में आप कुछ टेस्ट नहीं कर पाते। यूजुअली ये हमें देखने को मिलता है, लेकिन कई सारे लोगों में पैरोस्मिया भी देखने को मिल रहा है। पैरोस्मिया क्या है? पैरोस्मिया में एक्चुअली में आपकी जो सूंघने की क्षमता है उसमें थोड़ा बहुत परिवर्तन देखने को मिलता है। परिवर्तन कैसा? देखिए, पैरोस्मिया एक मेडिकल टर्म है जिसका इस्तेमाल एक ऐसी कंडीशन को एक्सप्लेन करने के लिए किया जाता है जहां पे एक व्यक्ति के सूंघने की क्षमता में डिस्टॉर्शन हो जाता है। डिस्टॉर्शन का मतलब क्या है? मतलब आप किसी एक चीज को अलग तरीके से सूंघ पाते हैं। इसमें कई बार जो आप महक महसूस करते हैं वो अनप्लीजेंट होती है। लाइक कॉफ़ी, उसका जो स्मेल है वो काफ़ी अच्छा होता है, लेकिन आपको ऐसा लगेगा जैसे ये बर्न्ट टोस्ट का स्मेल है। समटाइम्स आपको किसी चीज़ में केमिकल की खुशबू आएगी, या कई बार आपको लगेगा कि किसी सड़ी हुई चीज़ की महक है, तो ऐसा डिस्टॉर्शन देखने को मिलता है।
तो इसका रीज़न क्या होता है? देखिए, रीज़न जो है वो ऐसा कुछ खास नहीं है। सबसे खास बात ये टेम्परेरी कंडीशन है, ऐसा नहीं है बहुत जानलेवा है, ज़िंदगी चली जाएगी आपकी अगर आप सूंघ नहीं पाए कुछ, तो ऐसा कुछ नहीं होना है। रेदर जब भी किसी व्यक्ति का स्मेल लॉस होता है तो फिर स्मेल लॉस में जो रिकवरी है वो होने लगती है। रिकवरी के समय में आप कुछ कुछ चीज़ों की स्मेल को फील करने लगते हैं, तो उस समय ये डिस्टॉर्शन देखने को मिलता है कि जिस चीज़ की जो स्मेल है वो ना आके आपको कुछ और फील होता है। ये हार्मफुल नहीं है, धीमे धीमे ये सही हो जाता है। बाकी एनोस्मिया और एग्योजिया की कंडीशन मैंने आपको बता दी है। और एनोस्मिया में वही पार्शियल या कंप्लीट लॉस ऑफ स्मेल और एग्योजिया में कंप्लीट लॉस ऑफ टेस्ट जो आप टंग से फील नहीं कर पाते। तो ये सारी बातें पैरोस्मिया के बारे में। हमारा next article freedom pineapple campaign के बारे में है। एक ब्रीफ सा कैंपेन है, आपको जानना चाहिए इसके बारे में। ताइवान के प्रेसिडेंट ने अभी इस कैंपेन को स्टार्ट किया है बिकॉज चाइना ने ताइवानीज पाइनएप्पल को जो उसका इंपोर्ट है उसे बैन कर दिया। जो भी पाइनएप्पल प्रोड्यूस किया जाता है, उगाया जाता है ताइवान की तरह, उसका 10% वो एक्सपोर्ट कर देते हैं। इनका ज़्यादातर एक्सपोर्ट चाइना में जाया करता था, तो चाइना ने पाइनएप्पल के एक्सपोर्ट को बंद कर दिया। तो उन्होंने एक हैशटैग स्टार्ट किया, हैशटैग फ्रीडम पाइनएप्पल। ऑब्जेक्टिव ये था कि चाइना की इस बैन को काउंटर करने के लिए ताइवान में डोमेस्टिकली लोकली लोग पाइनएप्पल को ज़्यादा खरीदें, एट द सेम टाइम दूसरे देशों में भी लोग इसका इंपोर्ट करें। तो ये कैंपेन चल रहा है, तो आप इसके बारे में जानते रहिए कि ग्लोबल लेवल पे ऐसा कुछ चल रहा है। Next article greater one horn rhino के बारे में है। देखिए, अभी हाल ही में डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज जो आसाम इलेक्शन असेंबली इलेक्शंस हैं उसमें ग्रेटर वन हॉर्न राइनो की पोचिंग में जो कमी आई है उसको हाईलाइट कर रहे हैं for taking its credit, because Assam के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग पिछले तीन सालों में वन हॉर्न राइनोज की पोचिंग में 86% की कमी आई है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये बहुत अजीब है कि इसका कोई क्रेडिट ले। अजीब इसलिए है, पोचिंग तो होनी ही नहीं चाहिए ना, मतलब ये 0% होना चाहिए। इट्स लाइक कि पहले मैं चलते फिरते 100 लोगों को थप्पड़ लगा दिया करता था, लेकिन अब मैं एक अच्छा व्यक्ति हूं तो अब मैं केवल 14 लोगों को ही चलते फिरते थप्पड़ लगाता हूं, 86 लोगों को मैंने छोड़ दिया। So now I am a good person. ये तो गलत बात हुई, लेकिन फिर भी इसका एक पॉजिटिव पर्सपेक्टिव है। पॉजिटिव पर्सपेक्टिव ये है कि एटलीस्ट जो कंजर्वेशन का मुद्दा है वो इलेक्टोरल इशू बन रहा है। इंडियन डेमोक्रेसी का हमेशा से ये सपना रहा है कि health, education, conservation, pollution, forestry, ये सारी चीजें इलेक्टोरल इश्यूज बने। अच्छी बात यह है कि अब धीमे-धीमे ये इलेक्टोरल इश्यूज बन रहे हैं। कोई आए तो सही जो कहे कि हमने फ्लोरा और फौना को बचाया, हमने इस जानवर को बचाया, आप हमें वोट करिए। कोई आए ये कहे कि हमने बहुत सारे जंगल लगाए, आप हमें वोट करिए। कोई कहे हमने हेल्थ और एजुकेशन में बहुत अच्छा काम किया है, तो इट्स वेरी गुड। ये एक हेल्दी डेमोक्रेसी की ओर हमें धीमे-धीमे लेकर जाएगा। बात करते हैं वन हॉर्न राइनोज के बारे में। देखिए, वन हॉर्न राइनोज की तीन स्पीसीज पाई जाती हैं एशिया में, एक ग्रेटर वन हॉर्न राइनो, एक जावन और तीसरा सुमात्रन।
अब यहाँ पर India में आपको केवल ग्रेट वन हॉर्न राइनोज ही मिलेंगे। इन्हें इंडियन राइनो भी कहा जाता है और राइनो की स्पीसीज में ये सबसे बड़े होते हैं। इन्हें सिंगल अगर आप देखेंगे तो आपको एक सिंगल ब्लैक हॉर्न मिलेगा, एक सींग मिलेगी। हालांकि एक छोटी सी ग्रे ब्राउन सींग भी होती है जो हिडन होती है स्किन्स में, छोटी सी होती है। प्राइमरली ये जो भी चारा इन्हें ग्रास वगैरह मिल जाती है या पत्तियां मिल जाती हैं, ब्रांचेस मिल जाती हैं, उनको ये चर लेते हैं, खा पी लेते हैं। फ्रूट्स या एक्वेटिक प्लांट्स मिल गए तो अपना काम चला लेते हैं। प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करें तो जावन और सुमात्रन राइनोज जो हैं वो आयुष्यन की रेड लिस्ट में क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं, जबकि ग्रेट वन हॉर्न राइनो जो हैं वो वल्नरेबल हैं। साइट्स के अपेंडिक्स वन में ये तीन के तीनों ही आते हैं, मतलब इनके ट्रेड को स्ट्रिक्टली रोका जाता है। ग्रेटर वन हॉर्न राइनोज जो हैं उन्हें India के wild life protection act of 1972 के शेड्यूल वन में रखा गया है। हैबिटेट की बात करें तो ये बहुत छोटे हैबिटेट में रहते हैं। India नेपाल का जो तराई रीजन है वहां पर, वेस्ट बंगाल और असम का जो नदर्न पार्ट है वहां पर ही आपको मिल जाएंगे। India में राइनोज मेनली आपको तीन राज्यों में मिलते हैं, आसाम, वेस्ट बंगाल और उत्तर प्रदेश। आसाम में इनकी पॉपुलेशन अप्रॉक्सीमेटली 2640 है, 2640, जो चार प्रोटेक्टेड एरियाज में फैले हुए हैं। Those are Pobitora wild life sanctuary, Rajiv Gandhi Orang national park, Kaziranga national park and Manas national park, जिनमें से बहुत बड़ी पॉपुलेशन जो है 2400, वो तो आपको अकेले काजीरंगा नेशनल पार्क में मिलेगी, जो कि एक टाइगर रिजर्व भी है। थ्रेट की बात करें तो सबसे बड़ा खतरा इनको इंसानों से है। इनकी सींग के लिए इनके ऊपर हमला करके इन्हें मार दिया जाता है। हैबिटेट लॉस हो रहा है धीमे धीमे। पॉपुलेशन डेंसिटी जब भी कम होगी तो जेनेटिक डाइवर्सिटी घटेगी, जिससे किसी भी स्पीसीज के कम होने का खतरा बढ़ता है। तो पॉपुलेशन डेंसिटी कम हो रही है। 1900 के दशक में तो ऐसा हुआ था कि इनकी जो पॉपुलेशन थी वो महज 200 बची थी। हालांकि India ने एक प्लान लॉन्च करके टारगेट किया था कि 2020 तक हम इनकी पॉपुलेशन को 3000 तक पहुंचाएंगे। तो धीमे धीमे रिकवरी की गई है राइनोज को बचाने को लेकर। ये सारी बातें ग्रेटर वन हॉर्न राइनो के बारे में। हमारा next article road tap scheme के बारे में है। रोड टैप स्कीम, इसका फुल फॉर्म क्या है? रोड टैप का फुल फॉर्म है remission of duties and taxes on export products. RoDTEP इसका ये फुल फॉर्म है। जो बेनिफिट्स मिलेंगे, किस रेट पर बेनिफिट मिलेंगे एक्सपोर्टर्स को, इसकी नोटिफिकेशन आने में थोड़ा और समय लगेगा, क्योंकि थोड़ा और टाइम लग रहा है। जो अथॉरिटीज हैं वो टीथिंग इशू फेस कर रहे हैं। टीथिंग इश्यूज का मतलब ये है कि जिन लोगों को ये नोटिफिकेशन जारी करनी है उनके दांतों में बहुत दर्द है, वो वीको वज्रदंती का इस्तेमाल नहीं करते, इसीलिए वो नोटिफिकेशन जारी नहीं कर पा रहे हैं। ये बिल्कुल मतलब नहीं होता टीथिंग इशू का। टीथिंग इशू का मतलब ये होता है कि जब भी कोई नया प्रोजेक्ट लॉन्च किया जाता है तो इनिशियल फेज में उसमें कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं, आप उसे शॉर्ट टर्म प्रॉब्लम कह सकते हैं। तो टीथिंग इशू एक फ्रेज है जिसका इस्तेमाल शॉर्ट टर्म प्रॉब्लम्स के लिए किया जाता है किसी भी प्रोजेक्ट में इनिशियल फेज में जो प्रॉब्लम्स आती हैं उनके लिए। तो इस इश्यूज, ये जो इश्यूज हैं उनकी वजह से थोड़ा लेट हो रहा है। रोडटेप स्कीम के बारे में बात करते हैं, ये एक्सपोर्टर्स के लिए है। हम India के एक्सपोर्टर्स को कुछ फायदा देंगे ताकि जब उनका सामान ग्लोबल मार्केट में पहुंचे तो वो कॉस्ट कॉम्पिटिटिव हो और एक लेवल प्लेइंग फील्ड अवेल कर सके। इसके पहले एक स्कीम चला करती थी, इसमें हम एक्सपोर्टर्स को फायदा पहुंचाते थे। उस स्कीम का नाम था merchandise export from India scheme. उसको लेकर डब्ल्यूटीओ में बड़ा हल्ला मचता था, वो चिल्लाते रहते थे कि आपकी जो MEIS scheme है वो हमारे रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो नहीं करती। तो हमने भी कहा कि कोई बात नहीं, हम इसका नाम बदल देंगे, और हमने इसका नाम बदलकर अब रोडटेप रख दिया है। ये स्कीम 2020 में ही आ गई थी और ये कहा गया था कि 1 जनवरी 2021 से ये एप्लीकेबल हो जाएगी। तो 1 जनवरी 2021 से एप्लीकेबल हो गई, लेकिन फायदा किस रेट पर मिलेगा वो अभी तक पता नहीं चल पाया है। उसी का इंतजार सभी एक्सपोर्टर्स कर रहे हैं। हालांकि कुछ बेसिक फीचर्स बताए गए हैं, लाइक इसके पहले MEIS में कुछ ड्यूटीज एंड टैक्सेस थे जिन पर रिफंड नहीं मिलता था, अब उन पर भी रिफंड मिलेगा। दूसरा फायदा ये होगा कि जो क्रेडिट है वो ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाएगा। अगर आपने टैक्स पे किया है, वो टैक्स आपको रिफंड में मिलना है, तो उसका क्रेडिट आपके ऑटो जनरेटेड अकाउंट में आ जाएगा, जिसका इस्तेमाल आप फर्दर किसी टैक्स को पे करने के लिए भी कर सकते हैं। अगर कहीं पर कोई वेरिफिकेशन रिक्वायर्ड है तो डिजिटल मोड से क्विक वेरिफिकेशन होगा। मल्टी सेक्टर स्कीम है, सभी सेक्टर्स पे एप्लीकेबल है और MEIS की तुलना में WTO के जो नॉर्म्स हैं उनसे ज्यादा कंप्लायंट है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो सभी सेक्टर्स इसमें एलिजिबल हैं, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया गया है। बट एक बात का ध्यान रखिएगा, it is just for goods not for services, ठीक है। हालांकि ऐसे सेक्टर्स को ज्यादा प्रायोरिटी दी जाएगी जो लोग लेबर इंटेंसिव हैं, like textile sector, leather sector, उनको। दोनों ही इसके लिए एलिजिबल हैं, मैन्युफैक्चरर एक्सपोर्टर्स और मर्चेंट एक्सपोर्टर्स। मैन्युफैक्चरर एक्सपोर्टर्स वो लोग होते हैं जो किसी सामान को मैन्युफैक्चर भी करते हैं और खुद ही एक्सपोर्ट कर देते हैं। मर्चेंट एक्सपोर्टर्स वो होते हैं जो सामान को खुद मैन्युफैक्चर नहीं करते, ज़्यादातर किसी से खरीद के उसके बाद वो उसको एक्सपोर्ट कर देते हैं। अभी तक कोई पार्टिकुलर टर्नओवर नहीं बताया गया है थ्रेशोल्ड कि आपका इतना टर्नओवर है तभी आपको रोडटेप में फायदा मिलेगा, ऐसा अभी कुछ नहीं है। तो कोई पार्टिकुलर टर्नओवर नहीं है, सभी लोगों का इसको, सभी लोग इसका फायदा उठा सकते हैं एज पर प्रेजेंट इंफॉर्मेशन। ध्यान दीजिएगा कि री एक्सपोर्टेड प्रोडक्ट्स इसके लिए एलिजिबल नहीं है। एक्सपोर्टेड प्रोडक्ट्स का जो ओरिजिन है वो India ही होना चाहिए। ऐसा नहीं कि जापान से सामान मंगाया India में और India से यूएसए में भेज दिया और बोला कि हमको रोडटेप स्कीम के तहत फायदा चाहिए, ये वाला जो काम है वो नहीं चलेगा। स्पेशल इकोनॉमिक जोन की जो यूनिट्स हैं और एक्सपोर्ट ओरिएंटेड जो यूनिट्स हैं जिनको ऑलरेडी बहुत सारे फायदे मिल रहे होते हैं, बट वो भी इसके लिए एलिजिबल हैं, उन्हें बाहर नहीं रखा गया है। अगर कोई भी गुड ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के जरिए एक्सपोर्ट किया जा रहा है किसी दूसरे देश में, वो भी रोडटेप का फायदा उठा सकते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल स्वेज कनाल के बारे में है। हाल ही में स्वेज कनाल ब्लॉक हो गई जब एक बहुत बड़ा कार्गो शिप स्वेज कनाल से गुजर रहा था और तेज हवाओं के कारण उसकी स्थिति कुछ यूं हो गई। कनाल बहुत चौड़ी नहीं है, कार्गो शिप बहुत बड़ा था जो इसमें अटक गया। रिजल्ट ये निकला कि आगे और पीछे जो भी कार्गो शिप्स जा रहे थे वो जहां के तहां अटक गए। ये जो ब्लैक डॉट्स हैं वो उन शिप्स की कंडीशन दिखाते हैं जो रुके हुए हैं और इंतजार कर रहे हैं ये जो कनाल है इसके खाली होने का। जो स्वेज कनाल है वो एक बहुत बड़ा और इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट है। यहाँ पर इजिप्ट है, ये इजिप्ट का सिनाई पेनिनसुला है। इसके वेस्टर्न पार्ट में आपको यहाँ पर स्वेज कनाल मिलती है जो रेड सी को मेडिटेरेनियन सी से कनेक्ट करती है। आप इसकी लोकेशन यहाँ पर भी मैप में देख सकते हैं। ये देखिए, ये अरेबियन सी है, यहाँ पर गल्फ ऑफ एडन है, ये रेड सी है और यहाँ पर स्वेज कनाल है जो इसको मेडिटेरेनियन सी से कनेक्ट करता है। ये ह्यूमन मेड वाटरवे है जहाँ पर बहुत ज़्यादा शिपिंग ट्रैफिक होता है। 12% दुनिया का जो ट्रेड वॉल्यूम है, जो टोटल, उसका 12% इसी स्वेज कनाल से होकर गुजरता है, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसे 1869 में बनाया गया था। इसने एक शॉर्टकट क्रिएट किया यूरोप और एशिया के बीच में। 150 साल पुरानी कनाल है ये। इनिशियल फेज में इसके ऊपर जो राइट्स थे वो ब्रिटिश और फ्रेंच अथॉरिटीज़ के हुआ करते थे, बट 1956 में इजिप्ट ने इसे नेशनलाइज कर दिया और खुद के अंडर में ले लिया। इजिप्ट ने 2015 में ये भी कहा था कि वो स्वेज कनाल को एक्सपेंड करेंगे और कोशिश करेंगे 2030 तक की जो शिपिंग क्राउड है, जो शिप्स जाते हैं, उनकी संख्या को दोगुना किया जा सके इस कनाल में जो भी उनका मूवमेंट है। ये एक इंपॉर्टेंट सोर्स है इजिप्ट की इकॉनमी का। हर साल लगभग उन्हें 5 से 6 बिलियन की इनकम होती है। 2020 में उन्हें 5.61 बिलियन डॉलर मिले थे इस कनाल के थ्रू। 50 शिप्स लगभग डेली पास होते हैं इस कनाल से। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल उइगर मुस्लिम्स के बारे में है। हाल ही में यूरोपियन यूनियन, यूएस, ब्रिटेन और कनाडा, इन देशों ने चाइनीज ऑफिशियल्स और एंटिटीज के ऊपर सैंक्शंस इंपोज कर दिए, क्योंकि चाइना चाइना के जिनजियांग प्रोविंस में रहने वाली इस मुस्लिम माइनॉरिटी के फंडामेंटल राइट्स को, ह्यूमन राइट्स को बहुत ही लंबे समय से वायलेट कर रहा है। उइगर्स जो हैं वो Muslim minority Turkic ethnic group हैं। ये इनका जो ओरिजिन है वो सेंट्रल और ईस्ट एशिया से ट्रेस किया जाता है। ये नेटिव हैं जो जिनजियांग उइगर ऑटोनॉमस रीजन है पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना का, वहां के जो उइगर्स हैं इनकी अपनी लैंग्वेज है। ये कल्चरली और एथनिकली सेंट्रल एशियन नेशंस के काफी क्लोज हैं। उइगर्स वैसे तो चाइना में जो 55 ऑफिशियली रिकॉग्नाइज्ड एथनिक माइनॉरिटीज हैं उनमें से एक हैं। हालांकि चाइना उन्हें एक रीजनल माइनॉरिटी ही मानता है, इंडिजीनियस ग्रुप नहीं मानता। उनकी एक बहुत बड़ी जो पॉपुलेशन है वो जिनजियांग रीजन में रिसाइड करती है, जो चाइना टाइटली कंट्रोल करता है और वहां पर उन्हें काफी ज्यादा एक्सप्लॉइट भी किया जाता है।
यद्यपि इनका जो एक बहुत बड़ा डायस्पोरा है वो आसपास के रीजन में, सेंट्रल एशियन कंट्रीज में, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान और कजाकिस्तान में भी मिल जाएगा। ये सारी बातें उइगर्स के बारे में। कुछ स्टेटमेंट हैं, आपको ट्रू एंड फॉल्स बताना है। केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट ये बिहार और झारखंड में फैला हुआ है। पैरोज्मिया ये एक कंडीशन है जिसमें व्यक्ति की सूंघने और टेस्ट करने की क्षमता खत्म हो जाती है। वेल नोन सिम्टम है कोविड नाइनटीन का। Greater one horn rhino IUCN red list में वल्नरेबल है, साइट्स के अपेंडिक्स वन में है। स्वेज कनाल मेडिटेरेनियन सी को पर्शियन गल्फ से जोड़ता है। Uyghurs Xinjiang Uyghur autonomous region में पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना से संबंधित है। बताइए कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा गलत है। अपना जवाब कमेंट बॉक्स में भी मेंशन करिएगा। सेशन की पीडीएफ ओनली आईएएस के टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अपार्ट फ्रॉम दैट आप only IAS nothing else search भी कर सकते हैं। एक लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं, वहां पर जब आप पीडीएफ डाउनलोड करेंगे तो जवाब यहां पर लिखा होगा। तो आज के सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.